Hello, good morning everyone. Testofknowledge में आपका स्वागत है। सफलता की कुंजी, अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ। मैं तरुण कुमार शर्मा 4th September 2020 का Current Affairs लेकर आया हूं, जो बोथ हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। ये daily comprehensive news analysis and current affairs updates है for IAS, bank, SSC, RRB and other government exam 2020 and 2021 के लिए। आगे बढ़ने से पहले testofknowledge की तरफ से जो टाइम टेबल दिया गया वो देख लेते हैं। सुबह के 8 बजे Current Affairs जो बोथ हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होता है, जो मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप जाके पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हिस्ट्री के सारे लेक्चर्स प्लेलिस्ट पर जाकर आप देख सकते हैं। 9000 जी के one liner by testofknowledge ये सेशन हमने शुरू किया था और करीबन 200 एमसीक्यूज हमने कवर किए हैं। एग्जाम की बात जो प-, 5 जून से कंटिन्यू चल रहा था, ये सारे लेक्चर प्लेलिस्ट पर जाकर आप देख सकते हैं। कैरियर स्नाइपर की तरफ से ऑफलाइन बैचेस कंटिन्यू चल रही है, ऑनलाइन बैचेस भी बहुत जल्द शुरू कर दी जाएगी। साथ ही साथ एसडी सर कॉम्पिटेटिव क्लासेस, यहाँ पर ऑनलाइन बैचेस कंटिन्यू चल रही है। रीजनिंग की क्लासेस मैं ले रहा हूँ, यहाँ पर डब्ल्यूबीसीएस की कोर्सेज भी करवाए जा रहे हैं और साथ ही साथ बैंक की क्लासेस भी बहुत जल्द शुरू कर दी जाएगी। यहाँ पर आईसीडीएस की क्लासेस भी शुरू हो चुकी है। चलिए शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs से रिलेटेड, uh, क्वेश्चन जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो देख लेते हैं पहला question, Which world leaders official websites Twitter account hacked on September 3, 2020? 3 सितंबर 2020 को किस विश्व नेता की आधिकारिक वेबसाइट का ट्विटर अकाउंट हैक कर लिया गया था? Very important, Donald Trump, Xi Jinping, Narendra Modi या बोरिस जॉनसन। तो इसका करेक्ट आंसर है, अगर देखा जाए तो नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी का अकाउंट, जो हमारे पीएम है, प्राइम मिनिस्टर है, उनका अकाउंट हैक कर लिया गया है। 5 United Nation Securities Nation Councils nations have blocked which nations attempt to designate two Indians as global terrorist. UNSC के 5 देशों ने 2 भारतीयों को वैश्विक आतंकवादी के रूप में नामांकित, नामित करने के लिए किस राष्ट्र के प्रयास को अवरुद्ध किया है? चाइना, अफगानिस्तान, पाकिस्तान या रशिया? तो इसका करेक्ट आंसर है Pakistan. Facebook has decided to ban political ads a week before which nation? Very important question, election के टाइम पे। फेसबुक ने किस राष्ट्र के चुनाव से एक सप्ताह पहले राजनीतिक विज्ञान-, विज्ञापनों पर, विज्ञापनों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? म्यांमार, इंडिया, यूके या यूएस? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है यूएस के इलेक्शन के पहले फेसबुक क्या कर रहा है, एक सप्ताह पहले ही पॉलिटिकल एड जो होंगे वो बंद कर देगा। Which state's cabinet has banned online gambling games like poker and rummy? किस राज्य के मंत्रिमंडल ने पोकर और रमी जैसे ऑनलाइन जुआ खेल पर प्रतिबंध लगा दिया? आपको पता है रमी एंड जो आपका पोकर है वो एक जुआ है, गैम्बलिंग है। कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, गोवा या महाराष्ट्र? तो इसका करेक्ट आंसर है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने गैम्बलिंग जो चल रही थी आपके पोकर और रमी को लेकर उस पर बैन लगा दिया है।
Which nations currently has the world largest navy? वर्तमान में किस राष्ट्र के पास दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है? चाइना, यूएस, यूके या रशिया? तो इसका करेक्ट आंसर है चाइना। गाइस आपको ये भी पता होगा कि पबजी जो है वो भी बैंड हो चुका है इंडिया में, क्लियर है? तो जो भी पबजी खेलते थे अब पबजी ना खेल के मेरे साथ गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करिए, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। आपको क्या सक्सेस अगर चाहिए तो कुछ ना कुछ तो करना ही है। आगे बढ़ते हैं। लाइक जरूर करिएगा अगर सेशन अगर पसंद आ रहा हो तो। आगे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसका कमेंट बॉक्स पर आपको आंसर देने की कोशिश करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले for instant notification. Chanakya live ये हमारा न्यू यूट्यूब चैनल है, यहाँ पर रीजनिंग की क्लासेस और मैथ की क्लासेस मैं कवर करवा रहा हूँ। ओके, जो रात के 9 बजे वेडनेसडे एंड सैटरडे कवर करवाई जाती है। लेक्चर 4 हमने कवर किया क्योंकि क्लासेस मैथ्स रीजनिंग से क्लासेस आगे बढ़ रही है, आप अटेंड कर सकते हैं। ये सारे लेक्चर हमने कवर किए हैं। थर्ड September का लेक्चर अगर Current Affairs आपने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो आप जाकर इसे फॉलो कर सकते हैं। testofknowledge की तरफ से रीजनिंग की क्लासेस मैं करवाने जा रहा हूं, जो बंगाली लैंग्वेज स्टूडेंट के लिए होगा, ओनली बंगाली लैंग्वेज स्टूडेंट्स जिन्हें बेहतर शिक्षा नहीं मिल पा रही है। कोर्स की ड्यूरेशन होगी 6 मंथ, जिसमें मैं इन सारे एग्जाम की तैयारी करवाऊंगा ओनली फॉर रीजनिंग, सिर्फ रीजनिंग की क्लासेस होने वाली है। और हर मंथ आपसे ओनली 250 लिया जाएगा, जो कोई भी इंस्टीट्यूशन चार्ज नहीं करता है। और अगर कोई चार्ज कर भी रहा है तो आपको पता है वो गाइडेंस आपको पूरा नहीं मिल पाता, शॉर्ट में बता के उन लोग अपने काम को हल्का कर लेते हैं। लेकिन आपको पता है मैं शुरुआत से ही कह रहा हूँ, मैं जो भी काम करता हूँ 100% कंप्लीट करता हूँ। तो मैं यह चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन होइए, क्योंकि आज 4 September और आज से ये क्लासेस शुरू हो जाएगी। तो आपके पास टाइम है शाम के 5 बजे तक। अगर आप इनरोल हो जाते हैं 5 पी एम तक तो इट्स ओके, अदरवाइज फिर नेक्स्ट बैच के लिए आप वेट करिए। आफ्टर पेमेंट, जब आप पेमेंट कर देंगे तो आपको स्नैपशॉट भेजना है या स्क्रीनशॉट भेजना है व्हाट्सअप नंबर इस नंबर पर, और इसी नंबर पर आपको पूरी डिटेल मिलेगी। इसी नंबर पर आप गूगल पे कर सकते हैं, इसी नंबर पर आप फ़ोन पे कर सकते हैं और इसी नंबर पर आप पेटीएम भी कर सकते हैं। लेकिन याद रहे, पे चाहे आप किसी भी तरीके से पेमेंट कर रहे हैं 250, लेकिन अगर आप पेमेंट करने के बाद स्नैपशॉट नहीं भेजते हैं तो आपका एनरोलमेंट ऐसे भी नहीं माना जाएगा। तो आपको स्नैपशॉट भेजना कंपलसरी है, ओके। और इसी नंबर पर स्नैपशॉट भी भेजना है। जैसे ही आप एक मैसेज करते हैं इस नंबर पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। Which nations naval fleet has the largest number of aircraft carrier? किस राष्ट्र के नौसैनिक बेड़े में सबसे अधिक विमान वाहन है, वाहक है? यूके, यूएस, रशिया या चाइना? तो इसका करेक्ट आंसर है यूएस। इसके बारे में देख लेते हैं। The US navy is technologically more advance in the world with 11 super 1 lakh ton aircraft carrier. बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेरिकी नौसेना 11 सुपर 1 लाख टन विमान वाहक के साथ दुनिया की तकनीकी रूप से उन्नत, उन्नत है। ओके, याद रहे, इंपॉर्टेंट है।
Which nation will uh, host the foreign minister meeting of the Shanghai Cooperation Organization? Shanghai सहयोग संगठन की विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? चाइना, रशिया, कजाकिस्तान या उज्बेकिस्तान? तो इसका करेक्ट आंसर है रशिया भी करने वाला है, आपको पता है। आगे बढ़ते हैं। Which nation will host SCO council summit of heads of government in November? नवंबर में सरकार के प्रमुखों के एससीओ परिषद शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन कर, सा देश करेगा? तो ये इंडिया, रशिया, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। तो इसका करेक्ट आंसर है इंडिया। क्वेश्चन में थोड़ा सा अंतर है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर शंघाई एससीओ की ही मीटिंग हो रही है जिसको एट प्रेजेंट रशिया होस्ट कर रहा है, लेकिन इसके बाद कौन होस्ट करेगा? इंडिया करेगा। कब करेगा? नवंबर में। कंफ्यूजन नहीं रखना है। आगे बढ़ते हैं। Himachal Pradesh government has decided to reduce which of the following percentage of syllabus of the annual examination? Himachal Pradesh सरकार ने वार्षिक परीक्षाओं के लिए निम्न में से कितने प्रतिशत सिलेबस को कम करने का फैसला किया है? 80%, 10%, 25% या 30%? तो इसका करेक्ट आंसर है 30%। How many places has uh, India jumped by 4 places in the Global Innovation Index GII? Global Innovation Index में भारत चार पायदान की छलांग लगाकर कितने स्थान पर पहुंच गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ग्लोबल इंडेक्स की बात हो रही है यहाँ पर। 28, 38, 48 या 58? तो इसका करेक्ट आंसर है 48। The central government has approved Kashmiri, Dogri, Hindi, English and which language as the official language of Jammu and Kashmir? केंद्र सरकार ने कश्मीरी, डोगरी, हिंदी, अंग्रेजी और किस भाषा को जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दी है? उर्दू, संस्कृत, तमिल या कन्नड़? तो इसका करेक्ट आंसर है उर्दू। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, very very important question. Coal India will invest 1.22 lakh crore on how many project by 2023? 2023 और 2024। कोल इंडिया ने 2023-2024 तक कितने परियोजनों पर परियोजनाओं पर 1.22 लाख करोड़ रुपए का निवेश करेगा? 500, 100, 200 या 300? तो इसका करेक्ट आंसर है 500 पर। The Union Cabinet has approved the Corporation of India and which country is the field of geology and mineral resources? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान और खनिज संसाधनों के क्षेत्र में भारत और किस देश के सहयोग को मंजूरी दी है? नेपाल, चाइना, रशिया या फिनलैंड? तो इसका करेक्ट आंसर है Finland. How many crore rupees contract has been signed by Defense Minister to promote Make in India? रक्षा मंत्रालय ने मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? 1580, 3580, 2580 या 2980 90? तो इसका करेक्ट आंसर है 2580 करोड़, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं? 2580 करोड़ रुपए।
Which of the following countries has developed the world largest solar tree? Very very important question आने वाले एग्जाम के लिए। निम्न में से किस देश ने विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री विकसित किया है? नेपाल, इंडिया, चाइना या रशिया? तो इसका करेक्ट आंसर है इंडिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रहे। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs से रिलेटेड क्वेश्चन। अब बात करते हैं इनिशिएटिव की। जो नए स्टूडेंट बता दिया जाए, इनिशिएटिव का मतलब होता है पहल। यहाँ पर हम बेस नॉलेज को बिल्ड करते हैं ताकि आप अपने गोल को अचीव कर सकें, और यहाँ आपका गोल है गवर्नमेंट जॉब। चलिए देख लेते हैं। लेकिन आज हमारे यहाँ पर रिवीजन डे है, जिसपे हम सिर्फ और सिर्फ पुराने जितने भी लेक्चर्स देख चुके हैं उसी रिवाइज करेंगे इनिशिएटिव को लेकर। इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हम बात करेंगे इनिशिएटिव से रिलेटेड। हमारी कल बात होगी टुमारो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रीवियस डे आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे जिसका कमेंट बॉक्स पर आपको आंसर देना था। अब हम चेक कर लेते हैं उसका answer. What is the capital of Greece? Athens है। Onam is the festival celebrated which state? यह केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। Indra is the military exercise between India और रशिया के बीच में। देखिए इंडिया एंड रशिया, कंफ्यूजन नहीं रखना है, इंडिया एंड रशिया के बीच में ये एक्सरसाइज रखी जाती है। Where is the headquarter of Hindustan Shipyard Limited located? ये विशाखापट्टनम में है। उलर लेक एक, या UT is located in which state? Wular lake जो है किस स्टेट और यूटी में है? ये थोड़ा स्टेट छूट गया है। Wular lake is located in which UT और स्टेट? ये है जम्मू कश्मीर में, या फिर आप डायरेक्टली लिख सकते हैं यूटी, ये भी सही है। वुलर लेक कौन से यूटी में है? तो ये है जम्मू कश्मीर। सो आज के टॉप फाइव क्वेश्चन देख लेते हैं जिसका कमेंट बॉक्स पर आपको आंसर देना है। Mussoorie the queen of hill, याद रहे queen of hill word use किया जाता है, लोकेटेड इन विच स्टेट और यूटी? पहला क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, Parambikulam tiger reserve is located in which state? Kolleru lake is located in which state? The headquarter of Insurance Regulatory and the Development Authority of India located at which city? Who is the administrator of UT of Lakshadweep? ये सारे क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देने हैं। और गाइस ये चीज याद रहे कि यहाँ पर जो Current Affairs का मुद्दा होता है मैं वही क्वेश्चन के रूप में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है, अपने मन से कुछ भी नहीं देता। ये Current Affairs के रूप में कन्वर्ट जो क्वेश्चन आ रहे हैं उसी को मैंने कन्वर्ट करके क्वेश्चन बनाया है, तो इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा और इसे इग्नोर मत करिएगा। इंपॉर्टेंट डे देख लेते हैं। आज कोई भी इंपॉर्टेंट डे नहीं है। गांधी जी के कोट है, विदाउट एक्शन, जब तक आप कोई एक्शन नहीं करोगे, करेंगे you are not going anywhere, तब तक आप किसी भी दिशा में नहीं जा रहे हैं। इसी के साथ ये हमारा लेक्चर आज कंप्लीट होता है। अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके। जितने क्वेश्चन पूछेगा उसका कमेंट बॉक्स पर आपको आंसर देना है। चाणक्य लाइव का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है फॉर मैथ एंड रीजनिंग के लिए। आप जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसकी टाइमिंग वेडनेसडे एंड सैटरडे रात के नौ बजे हम कवर करवाते हैं, ये भी याद रहे आपको। और अगर आप इंटरेस्टेड है जीआई की क्लास अटेंड करने के लिए, वो भी फुल कोर्स, वो भी इतने कम रेट पर टू फिफ्टी पर मंथ, तो आपको वेलकम है, आप आ सकते हैं, आप अटेंड कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दिया गया था, एक बार फिर से मैं लिख देता हूँ, eight zero one three double five three seven three, okay wait, three seven five nine. इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। यस यू आर इंटरेस्टेड, जैसा आपको लिखना है यू आर इंटरेस्टेड, और जैसे आप इंटरेस्टेड भेजते हैं लिखकर आपको पेमेंट मेथड बताया जाएगा कैसे कैसे आपको पेमेंट करनी है और आपकी क्लासेस शुरू हो जाएगी। क्लास की क्लास कब कब क्लासेस होगी, किस टाइम पर होगी, ये सारे के सारे आज फर्स्ट लेक्चर में आपको कंफर्म किया जाएगा। सिलेबस डिस्कशन होगा आज, ये याद रहे, सिलेबस बताया जाएगा कि किस तरीके से सिलेबस कंप्लीट होगा, ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ हम बात करेंगे। ओके, अगर आपने अभी तक चाणक्य लाइव को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपने अगर आप testofknowledge को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। ये होता है बेल आइकन। सो गाइज, पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप जाके पीडीएफ को भी फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइज, मिलते हैं सुबह के आठ बजे Current Affairs के साथ, और मैं उनसे मिलता हूं जो मेरे इस कोर्स में शामिल हो रहे हैं, उनसे मिलूंगा बहुत जल्द। मैं आज ही इन्फॉर्म कर दूंगा, उनके व्हाट्सएप में मैसेज चल जाएगा कितने बजे से क्लास शुरू होने वाली है। So guys, thank you.